वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मैं एक Samsung Galaxy M thirty one S give away कर रहा हूँ। आप में से कोई भी एक बंदा जीत सकता है। कैसे जीतेगा मैं आगे चल के आपको वीडियो बताऊंगा, तो जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ ये है Samsung Galaxy M31s का बॉक्स। तो इसको खोलते हैं और देखते हैं हमें बॉक्स में क्या क्या कंटेंट देखने को मिलते हैं। तो मैं यहाँ से सील ब्रेक कर देता हूँ और उठाते हैं इसके बॉक्स को और देखते हैं कैसी पैकेजिंग है। तो यहाँ पर जो है हमें Samsung की तरफ से एक पाउच रखा हुआ मिल जाता है, तो इसको खोल के देखते हैं। यहाँ पर सिम इजेक्टर टूल है और अंदर जो है थोड़ी बहुत डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिल जाती है, जैसे कि क्विक स्टार्ट गाइड है, रीजनल लोकल वारंटी कार्ड, इन सबको रखते हैं साइड में। और यहाँ से उठाते हैं फ़ोन को और यहाँ पर जो है हमें फ़ोन रखा हुआ मिल जाता है। तो ऐसा कुछ दिखता है Samsung Galaxy M31s। ये भी हटा देता हूँ। तो काफ़ी सॉलिड है, थिक है फ़ोन। तो ये खास चीज़ है इस फ़ोन के बॉक्स के अंदर, यहाँ पर 25 वॉट का Samsung की चार्जिंग की ब्रिक देखने को मिल जाती है। तो फाइनली एम सीरीज़ जो है अपनी रिफ्रेश हो चुकी है चार्जिंग टेक्नोलॉजी के अंदर। और यहाँ पर जो है हमें केबल देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पर एक और प्रीमियम टच ये है कि type C to type C cable है ये, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। तो जल्दी से मैं फ़ोन को सेटअप कर कर आता हूँ, फिर आप लोग को मैं हर एक चीज़ डिटेल में बताऊँगा। हाय गाइस, मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं TechBar. और ये है Samsung के M सीरीज़ का नया फ़ोन, इसका नाम है Samsung Galaxy M31s। अब ये जो है बहुत सारे मतलब कॉस्मेटिक चेंजेस के साथ आता है। तो इसी बात में मैं डिज़ाइन के बारे में आप लोग को बताना चाहूँगा। जैसे कि मैंने बोला, जो थोड़े बहुत लुक्स है वो हमें डिफरेंट देखने को मिलते हैं। एक चीज़ जो मैंने फ़ोन को हाथ में लेते ही नोटिस की तो वो है इसकी और ज़्यादा सॉलिड बिल्ड क्वालिटी। अब जो है बैक पैनल एक अच्छे खासे ग्रेडियंट फिनिश के साथ आता है और मेरे हिसाब से जो कलर चॉइस है वो बहुत ही अच्छी रखी है Samsung ने इस बार। मेरे को बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल कलर लग रहा है ये। ऊपर की साइड जो है मैं सिल्वर बोलना चाहूँगा और नीचे की तरफ मतलब आते आते ग्रे और उसके नीचे ब्लैकिश कलर आ जाता है। तो मतलब मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, मल्टीपल ग्रेडेड फिनिश बहुत अच्छी लग रही है फ़ोन में। और जो camera मॉड्यूल है वो Samsung की जो लाइनअप है पूरी स्क्वायर camera डिज़ाइन ही हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। तो मुझे अच्छा लगा कि ये वाले ट्रेड्स भी डाले इस फ़ोन के अंदर, तो इसको ऑटोमेटिकली एक अच्छा मतलब Samsung फैमिली का मेंबर बना देता है इसको अच्छा खासा। अगर मैं बात करूँ फिजिकल ओवरव्यू के बारे में तो फ़ोन के राइट साइड में पावर बटन देखने को मिलता है। अब पावर बटन के अंदर ना हल्की सी आपको गहराई देखने को मिलेगी। इसके पीछे सिंपल सा रीज़न है क्योंकि इसके अंदर हमें फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, लाइक बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। और इसी के ऊपर हमें वॉल्यूम रॉकर्स देखने को मिल जाते हैं। और फ़ोन क्योंकि बड़ा है तो आपको थोड़ा सा अपने ना अंगूठा ऊपर ले जाना पड़ेगा अगर आपको वॉल्यूम रॉकर्स एक्सेस करने हैं तो। और फ़ोन के लेफ्ट साइड में हमें जो है सिम ट्रे देखने को मिल जाती है, जो कि बिल्कुल एक अलग सी अरेंजमेंट के साथ आती है। आप एक साइड में दो नैनो सिम लगा सकते हो और इसके बैक साइड में आप एक माइक्रो एसडी कार्ड लगा सकते हो। काफ़ी कूल अरेंजमेंट लगी खैर मेरे को। फ़ोन के नीचे की साइड के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर हमें स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं और जो कि मेरे हिसाब से बिल्कुल सही साउंड कर रहे हैं। और हमें यहाँ पर टाइप सी पोर्ट देखने को मिलता है। और साथ के साथ गेमर्स खुश हो जाओ या फिर नॉर्मल लोग भी जो भी हेडफोन जैक यूज़ करना पसंद करते हैं, हाँ जी इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलता है। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है।
जैसे कि मैंने आप लोग को स्टार्टिंग बताया था कि कॉस्मेटिक चेंज देखने को मिलते हैं, तो फ़ोन के अगर मैं फ्रंट आप लोग को दिखाऊं तो इस बार जो है इन्फिनिटी ओ डिज़ाइन देखने को मिलता है। मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न और एक अच्छा रिफ्रेशिंग लुक देता है ये फ़ोन को। अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन के सेंसर्स के बारे में तो हमें सारे देखने को मिलते हैं, कोई भी कंजूसी नहीं कर रखी और अच्छे खासे सेंसर लगे हुए हैं। अगर मैं बात करूँ वाइड वाइन एल वन के बारे में तो हम जी वो सपोर्ट देखने को मिलता है हमें, और साथ के साथ नेटफ्लिक्स की प्लेबैक specifications आप लोग को दिखा देता हूँ, उसके अंदर भी आप फुल एच डी में देख सकते हो। तो ये सारे जो हमें बेनिफिट देखने को मिलता है। और जो हैप्टिक फीडबैक है वो मुझे ठीक लगा है, काफ़ी सॉलिड आ रहा है, मैं ओवरऑल कहना चाहूँगा। बस एक और चीज़ आप लोग को बताना चाहूँगा, क्योंकि इस फ़ोन के अंदर हमें छः हज़ार एम एच battery देखने को मिलती है, तो फ़ोन जो है थिक है, जो मैंने नोटिस किया है। अब वापस फ्रंट के ऊपर आते हैं, मैं आप लोग को बेजल्स दिखाना चाहूँगा। जो इन्फिनिटी ओ डिज़ाइन है वो तो कूल लग ही रहा है, बट मैं ये भी बोलना चाहूँगा बेजल्स काफ़ी ज़्यादा पतले हैं थ्रू आउट, तो ये इसको एक अच्छा लुक ज़रूर दे रहा है, मतलब एस्थेटिक्स से बहुत ज़्यादा ध्यान रखा ही है। और मैं आप लोग को बताना चाहूँगा क्योंकि फिजिकल एलईडी नोटिफिकेशन लाइट जो इतनी कॉमन नहीं है आजकल फ़ोन में, तो यहाँ पर ऑलवेज ऑन देखने को मिलती है, जो कि आपको कॉन्स्टेंटली बंद स्क्रीन के अंदर भी टाइम और नोटिफिकेशन दिखाएगा, और आप इसको ऑब्वियसली सेटिंग के अंदर कस्टमाइज़ भी कर सकते हो। अगर मैं डिस्प्ले साइज़ के बारे में बात करूँ तो 6.5 इंचेस का देखने को मिल जाता है, फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन है और ये सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, तो हमें वही सारे ट्रेड्स देखने को मिलते हैं जो Samsung के है। पंची कलर्स, लाइक बहुत ही ज़्यादा कमाल की ब्राइटनेस, मतलब आउटडोर में तो बिल्कुल मज़ा आ जाता है इसको यूज़ करने में। और मैं बता सकता हूँ जो डिस्प्ले है वो काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी की डली हुई है और ये काफ़ी मतलब एक इसका प्रीमियम चीज़ बोलना चाहूँगा फ़ोन के अंदर जो है वो डिस्प्ले ही है। और हाँ, मैं आप लोग को बता सकता हूँ, मैंने थोड़ी बहुत इसके अंदर वीडियो आप लोग को चलाकर दिखा देता हूँ। जो ओवरऑल कलर सैचुरेशन शार्पनेस है वो बहुत अच्छी तरीके से कैलिब्रेट हो रखी है, तो यहाँ पर मुझे कोई शिकायत नहीं है। और जो डिस्प्ले की प्रोटेक्शन है वो गोरिल्ला ग्लास थ्री की है। अब मैं बात करना चाहूँगा कैमरे के बारे में, क्योंकि मुझे बहुत ही हाईलाइटिंग चीज़ लगी है कि इस फ़ोन के अंदर हमें सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का इंटेली कैम देखने को मिल जाता है। और अगर मैं बात करूँ सेंसर के बारे में तो सोनी का डाला है I am x six eighty two, और जो दूसरा camera सेंसर है वो बारह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है। एक और camera देखने को मिल जाता है पाँच मेगापिक्सल का जो कि मैक्रो लेंस है, और एक और पाँच मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग के लिए डाला है। तो हार्डवेयर तो बिल्कुल अच्छा देखने को मिल जाता है। आप लोग को मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर मैजिक है ना, उसके थ्रू चीज़ों को बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया गया है। जैसे कि सिंगल टेक इसके अंदर इंटीग्रेट किया, मुझे वो बहुत अच्छी चीज़ लगी है, क्योंकि देखो सिंगल टेक एक ऐसा फीचर है जब आप इसको यूज़ करने जाते हो तब इसकी इंपॉर्टेंस समझ में आती है। मैं आप लोग को बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकता हूँ यार, ऐसे मोमेंट होते हैं जब आपको फ़ोटोज़, हाई क्वालिटी फ़ोटोज़ और हाई क्वालिटी वीडियोज़ एक साथ रिकॉर्ड करने का मन करता है, तो ऑब्वियसली ये सिंगल टेक है ये आपको पॉसिबल कर कर देगा। मैं आप लोग को जस्ट एक ही एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, फ़ोन के अंदर ही दिखाऊंगा। मैं फ़ोटो खींचता हूँ और देखो कितने सारे अलग अलग फिल्टर के साथ सेवन फोटोज़ कैप्चर हो जाएंगी और तीन जो है वीडियो आउटपुट आ जाएंगे। तो यार ये ऑब्वियसली यूज़फुल चीज़ तो है ही, तो ये मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी है। और जो सिक्सटी फोर मेगापिक्सल camera सेंसर है वो डी लाइट के अंदर तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। मैं इसको एक दो दिन से यूज़ कर रहा हूँ। डायनेमिक रेंज मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है, कलर, सेचुरेशन, शार्पनेस जो है इन सबको मतलब बहुत अच्छी तरीके से एक सटल वे में प्रोसेस करता है, तो मुझे बहुत अच्छी लगी है।
अगर हम बात करूँ आर्टिफिशियल के बारे में तो वहाँ पर ही मुझे जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी लगी है, ओवर शार्पन नहीं करता, बेस्ट बात मुझे ये लगती है। और जो वाइट बैलेंस है वो मुझे लगा कि हाँ कभी कभी ऑफ हो जाता है, बट मेरे हिसाब से नाइन्टी परसेंट टाइम तो बिल्कुल ठीक रहता है। और लो लाइट की भी आप लोग को थोड़ी सी फोटोज़ दिखा देता हूँ। खैर अभी जो मैं इसको इसके कॉम्पिटिशन के साथ कंपेयर करूँगा तब आप लोग को मतलब अच्छा सॉलिड ओपिनियन दे पाऊँगा। और सेम मैं इसके फ्रंट कैमरे के बारे में कहना चाहूँगा, थर्टी टू मेगा पिक्सल का है तो काफ़ी अच्छी शार्प सेल्फीज़ ले लेता है ये, चाहे डे लाइट हो, आर्टिफिशियल हो, लो लाइट, पोर्ट्रेट, ज़्यादातर कंडीशन में मुझे जो है अच्छा परफॉर्म करता हुआ लगा इसका फ्रंट camera. वीडियो कैपेबिलिटीज़ के बारे में बात करूँ तो आप फ्रंट से फोर के रिकॉर्ड कर सकते हो और बैक कैमरे से भी, और ई I S support करता है ये फ़ोन, तो ओवरऑल जो है I think video भी काफ़ी स्टेबल रहेगी। फुल रिव्यू में आप लोग को पूरा डिटेल में बताऊंगा कि कैसे आउटपुट रहता है हर एक चीज़ का। तो अभी के लिए मैं आप लोग को बता सकता हूँ कि मुझे camera डिपार्टमेंट के अंदर फ़ोन सच में बहुत ही इंप्रेसिव लगा है। अब बात करते हैं इसकी परफॉर्मेंस के बारे में। अब यहाँ पर हमें जो है एक्सिनोस नाइन सिक्स डबल वन देखने को मिल जाता है और जो मेरे पास है आठ जी बी रैम और one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट है। स्टोरेज के आप लोग को स्पीड टेस्ट दिखाता हूँ, यहाँ पर रिजल्ट्स मुझे बिल्कुल अच्छे लगे हैं। और हाँ, साथ में आप लोग को बता देता हूँ कि वन you आई टू पॉइंट ओ देखने को मिलती है, तो जो ऐप्स है वो बिल्कुल ठीक से लोड होती है, स्टोरेज भी ठीक है। तो इन सब कुछ चीज़ों को देखते हुए चलूँ तो काफ़ी एफिशिएंट हार्डवेयर ज़रूर डाला हुआ है, जैसे कि L P D D R four X RAM है, तो होपफुली काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा फ़ोन आगे फ्यूचर में भी। अभी के लिए तो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे को ठीक लगा। और हाँ, जो गेम बूस्टर टेक्नोलॉजी है जो हमें सब कुछ देखने को मिलता है Samsung की तरफ से, वो इस फ़ोन के अंदर भी है, तो ऑटोमेटिकली जो है गेमिंग परफॉर्मेंस भी हो सकता है आगे चलते हुए इन्हेंस होती चली जाए। अगर मैं आप लोगों से ओवरऑल बताना चाहूँ तो हमने बहुत बार यूज़ किया है, मतलब एज अ रिव्यूअर मैंने बहुत बार यूज़ किया है एक्सिनोस नाइन सिक्स डबल वन, मुझे जो है चिपसेट ठीक लगता है। डिपेंड करता है कि price क्या रहेगा, मुझे अभी फ़िलहाल इस फ़ोन का price नहीं पता है। अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन की battery के बारे में तो यहाँ पर तो Samsung ने लिटरली इतने बार्स इतने ज़्यादा हाई कर दिए है बाकी कंपटीशन के लिए, क्योंकि बिल्कुल किलर कॉम्बिनेशन दिया है छः हज़ार एम एच battery और ट्वेंटी फाइव वॉट की चार्जिंग टेक्नोलॉजी का। यहाँ पर बात स्टॉप हो जाती है भाई। जो Samsung का जो सुपर फास्ट चार्जर है वो फ़ोन मतलब सीरियसली बहुत जल्दी चार्ज करता है, और क्योंकि बहुत ही बड़ी battery है तो हर किसी की डिमांड रहती है कि यार अच्छी चार्जिंग टेक्नोलॉजी हो, तो Samsung ने ये चीज़ बहुत ही अच्छी की है कि रिफ़्रेश कर दी चार्जिंग टेक्नोलॉजी। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर किसी को भी शिकायत नहीं रहेगी। एक battery बैकअप बहुत लंबा देगा फ़ोन, दूसरी बात आप जल्दी चार्ज कर पाओगे, तो कोई शिकायत का मौका ही नहीं छोड़ा। और हाँ, मुझे याद आया फ़ोन जो है रिवर्स चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, तो अगर आप इस फीचर को यूज़ करना चाहो फिर किसी अपने दोस्त को battery देना चाहो तो वो इस फ़ोन से पॉसिबल है, क्योंकि जो मार्केट में दस हज़ार एम एच के पावर बैंक आते हैं तो छः हज़ार एम एच battery तो इस फ़ोन के अंदर ही डाली हुई है। तो लास्ट में ये कहना चाहूँगा, मेरे हिसाब से ये बहुत ही सॉलिड ऑप्शन है, काफ़ी अच्छा लगा मुझे फ़ोन। मतलब डिज़ाइन के अंदर जो कॉस्मेटिक चेंज है मुझे बहुत पसंद आए। मेरे हिसाब से डिस्प्ले तो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम डाली है, camera डिपार्टमेंट में काफ़ी अच्छा रिफ्रेश रखा है, खासकर सिंगल टेक का, और भाई battery में तो कोई मतलब शिकायत ही नहीं है। इन सब चीज़ों को मैं वो देखकर बोल सकता हूँ कि मुझे फ़ोन काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। फिलहाल आप में से कोई भी एक बंदा जीत सकता है इस फ़ोन को, बस आपको नीचे Gleam की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप एंटर कर सकते हो गिव के अंदर। और ये वीडियो लाइक करके ज़रूर जाना और सब्सक्राइब करके हमारी TechGang चैनल में क्वालिटी भी रखते हैं। अगले मिलते हैं, थैंक्स फॉर वॉचिंग।